Hello friends, welcome to my channel. तो आज मैं आप लोगों के साथ लेकर आई हूँ अरसी की रेसिपी, जो गांव स्टाइल में बनाएंगे बिल्कुल भी। तो हमने तीन केजी चावल लिया है, ये अरवा चावल है। अब इसको हम रात भर भिगो देंगे और सुबह जाते में पीसेंगे। चावल को पीसने से पहले चावल को पहले हम छान लेंगे, उसे सूती कपड़े में अच्छी तरह से बांध लेंगे और उसे आधे घंटे तक छोड़ देंगे। जब उसका सारा पानी निकल जाएगा तब हम जाते में थोड़े-थोड़े चावल को डालकर बारीक पीस लेंगे। तो मेरे चावल पीस चुके हैं। अब हम गुड़ का पाग तैयार कर लेंगे, या फिर यूँ बोल सकते हैं आप गुड़ का चाशनी। चीनी का चाशनी ज़्यादातर बोला जाता है, बट मैं यहाँ पर गुड़ की चाशनी बना रही हूँ। तो मैंने तीन के जी चावल के लिए ढाई के जी गुड़ लिया हुआ है। तो अब इसे एक गिलास पानी में डालकर हम अच्छी तरह से पाग तैयार करेंगे। Arsa ज़्यादा क्वांटिटी में बन रहा है, इसीलिए हमने बड़े बर्तन लिए हैं। ढाई के जी गुड़ के लिए हमने एक गिलास पानी ऐड किया था। अब गुड़ का पाग बनकर तैयार हो रहा है। चाशनी बनकर तैयार है। चाशनी बहुत ही ज़्यादा थिक नहीं होना चाहिए, बस एक तार बननी चाहिए। तो देख सकते हैं, अब इसमें चावल का आटा ऐड करेंगे। तो धीरे-धीरे चावल का आटा ऐड करेंगे, क्योंकि एक साथ सारा आटा ऐड करने से वो गुठली भी बन सकता है। तो यहाँ पर चलाते हुए थोड़ा-थोड़ा आटा को ऐड करेंगे ताकि गुठली ना बने। बिल्कुल यहाँ पर चलाते ही रहना है, बिल्कुल भी गुठली बननी नहीं चाहिए, वरना Arsa ख़राब हो जाएगा। तो बिल्कुल चूल्हे के ऊपर ही रखकर इसे चलाते रहना है। ये नहीं कि हम नीचे रख दिए और उसको चलाते रहें। वैसे में Arsa का जो आटा हम तैयार कर रहे हैं घोल, वो ख़राब हो सकता है। तो देखिए सारे आटे को हम बारी-बारी से थोड़ा-थोड़ा ऐड करेंगे गुड़ में और उसको अच्छी तरह से मिक्स करते हुए पकाते रहेंगे। अब घोल ठीक होता जा रहा है। एक बात यहाँ पर मैं बताना चाहूँगी आप लोगों को कि अरसे का आटा आप मशीन में भी पिसवा कर Arsa बना सकते हैं, पर उतना टेस्टी नहीं बनता है जितना कि आप अगर जाते में पीसकर बनाते हैं। और जहाँ पर जाता अवेलेबल नहीं है तो आप मशीन में ही लास्ट ऑप्शन होता है कि हाँ बना सकते हैं, नहीं तो फिर आ, अगर जाता आपके पास अवेलेबल हो तो आप जाते में ही पीस कर बनाएं, बहुत टेस्टी लगता है Arsa. जैसे हम पुआ का घोल तैयार करते हैं, बिल्कुल उसी तरह से Arsa का घोल तैयार हो रहा है।
चावल ऐड करने के बाद लगभग पंद्रह मिनट तक इसे पकाते रहना है। तो फाइनली Arsa का घोल तैयार हो चुका है। देखिए ये कैसे उबल रहा है, इसका फेन ऊपर की तरफ आ रहा है। तो अब हम इसे नीचे उतार देंगे और इसे थोड़ी देर ठंडा होने देंगे। दूसरी तरफ हमने तेल को गर्म करने के लिए चढ़ाया हुआ था, तो तेल बिल्कुल भी गर्म हो चुका है, आप देख सकते हैं। तो अब Arsa को हम छानेंगे, बिल्कुल पुए के ही आकृति में इसे छानना है। जैसे हम पुए को छानते हैं तो आपको जिससे भी इजी लगे, कलछल से या फिर आ, कोई कटोरी वगैरह से, तो आप डालकर आप बना सकते हैं। तो देखिए कैसे निकल रहा है Arsa, पुए की तरह ही ये बनता है। एक बात का खास ख्याल रखें, Arsa को कभी भी आप रिफाइंड ऑयल में फ्राई मत कीजिएगा, हमेशा उसे मस्टर्ड ऑयल में ही फ्राई कीजिएगा, क्योंकि रिफाइंड ऑयल में फ्राई करने से Arsa बहुत टाइट हो जाता है, वो टूटेगा भी नहीं, खाया भी नहीं जाएगा। और मस्टर्ड ऑयल में फ्राई करने से वो मुलायम रहता है। अरसे को निकालने के बाद कभी भी आप ऐसे बर्तन में रखें जिससे छन के तेल नीचे की तरफ आए। तो हमने यहाँ पर सूप का यूज़ किया है क्योंकि बहुत ज़्यादा अरसे से तेल निकलता है।
अगर आप लोगों को ये रेसिपी पसंद आए तो हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you for watching.